फिल्म निर्देशक इंदर कुमार अंद विश्वासी हैं उनकी कई फिल्मों में एक पेड नजर आता था इंदर कुमार उस पेड़ को अपने लिए लकी मानते थे और उस पेड़ के इर्द गिर्द हीरो हीरोईन को चक्कर लगवाने वाला शाट जरूर रखते थे इंद्र का मानना था कि उस पेड़ के कारण उनकी फिल्म में सफल होती है इसी तरह कहा जा सकता है कि मादूरी दिख्षित भी उनके लिए भागशा ली रही है मादूरी को लेकर इंद्र ने अपनी फिल्म दिल 1990 में बनाई थी जो की बॉक्स आफिस पर सुपर हिट रही थी इसके बाद इंद्र कुमार बॉलिवुड में स्थापित हो गए जिस दिन दिल रिलीज हुई थी उसी दिन राज कुमार संतोशी की गायल भी रिलीज हुई थी जिसमें सनी देवल हीरो थे दिल और गायल दोनों एक ही दिन रिलीज होकर सुपर हिट रही थी इंद्र कुमार ने अपनी दूसरी फिल्म भी मादुरी दिक्षित के साथ बेटा 1992 में बनाई थी इस फिल्म में अनिल कपूर थे अनिल और मादुरी की जोड़ी बेहत लोग प्रिये थी इस फिल्म को भी बॉक्स आफिस पर शानदार सफलता मिली मादुरी तब नमबर वन नाई का थी और इंद्र कुमार अपनी इस हिरोईन का साथ नहीं छोड़ना चाहते थे इंद्र ने तीसरे फिल्म राजा जो कि 1995 में रिलीज हुई थी मादुरी दिक्षित के साथ ही बनाई थी इसमें हीरो के रूप में संजय कपूर को लिया गया था जो कि अनिल कपूर के छोटे भाई हैं उस समय संजय कपूर की स्टार वेल्यू बहुत कम थी लेकिन मादुरी के कारण राजा भी सफल रही जो कि संजय कपूर की एक मातर सफल फिल्म है इसके बाद मादुरी दिक्षित में काम करना कम कर दिया और इंद्र कुमार भी धमाल और मस्ती सिरीज में वेस्ट हो गए उनकी कुछ फिल्म में हिट रही तो कुछ फ्लाउ उनकी पिछली कुछ फिल्म में असफल रही और इंद्र को एक बार फिर मादुरी की याद आई धमाल सिरीज की तीसरे फिल्म टोटल धमाल में उन्होंने मादुरी को जोड लिया फिल्म हिट हो गई कहने वाले कह रहे हैं कि मादुरी एक बार फिर इंद्र कुमार के लिए लगी साबित हुई इस में रहे शक हिरोईन की जोड़ी ने चार हिट फिल्म में दी है झाल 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 झाल